अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. I hope everybody is fine. We are fine अल्हम्दुलिल्लाह। Welcome to zunisworldinuk. उम्मीद है कि आप लोग अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को इसी तरह खुश रखे और आप लोगों की हर तरह की परेशानियाँ, मुश्किलात और मुसीबतों को दूर करे, आमीन। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ और ये ऐसी रेसिपी है जो हर वीकेंड पे ऑलमोस्ट जो है लोग खाना पसंद करते हैं, आलू वाले पराठे। तो आज मैं आपके साथ बहुत इजी और यमी आलू के पराठों की रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। तो ये चीज़ें हैं जो आपको चाहिए होंगी बनाने के लिए। आलू लेने हैं आपने, क्वांटिटी कम ज़्यादा आप अपनी जितने आपने पराठे बनाने हैं उसके हिसाब से कर सकते हैं। साथ मैंने मीडियम साइज़ का जो है वो अनियन रखा हुआ है, टू ग्रीन चिलीज़ हैं। ग्रीन चिलीज़ की क्वांटिटी आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। और साथ फ्रेश कोरिएंडर है, रेड चिलीज़ है, क्यूमिन है, सॉल्ट जाएगा उसके अंदर। और ये बहुत ही अहम है, ये है अजवाइन और टर्मरिक पाउडर और ये है वाइट पेपर। अजवाइन जो है वो थोड़ी सी जाती है लेकिन उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बड़ा ही अहम अहम जो है वो इंग्रेडिएंट है। अब मैंने आलू को बॉईल करना है। मैं पानी में इसको बॉईल करूँगी और इसको हाफ़ कट कर दूँगी। हाफ़ करने से ये होता है कि ज़रा जल्दी बॉईल हो जाते हैं। साथ बॉईल करते हुए मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ। इस टाइम पे मैंने जो है इसको पील नहीं किया। जब ये एक दफ़ा बॉयल हो जाएगा तो फिर मैं इसको पील करूँगी, वो ज़रा इजीली हो जाता है। और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हाफ़ करके जो बॉयल होते हैं आलू वो बड़ी जल्दी से हो जाते हैं। अब मैंने बॉयल करके इसको पील ऑफ कर दिया है, इसका छिलका उतार दिया है। अब मैंने इसको मैश कर लेना है अच्छे तरीके से ताकि ये अच्छे तरीके से मैश हो जाए, इसके अंदर जो है वो भरा भरा सा कोई आलू ना हो। साथ अब मैंने जो अपना मीडियम साइज़ का अनियन था उसको अच्छे तरीके से चॉप कर लिया है, वो ऐड करूँगी मैं वो आलू मैश किए हुए में और साथ में स्पाइसेस ऐड करूँगी। स्पाइसेस में सबसे पहले जा रहा है नमक। याद रहे क्योंकि हम लोगों ने इसके पराठे बनाने हैं तो नमक जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा और मिर्चें थोड़ी सी ज़्यादा ही ऐड होती हैं। मैंने इस मटीरियल में वन एंड हाफ़ टी स्पून जो है वो सॉल्ट डाला डाला है। क्वार्टर टी स्पून जो है वो डाला है, डाली है मैंने रेड चिलीज़। इनकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, कम तो वैसे ही है। और ज़ीरा एक वन टीस्पून डाला है मैंने। क्यूमिन अजवाइन है, ये ऑलमोस्ट हाफ टी स्पून डाली है मैंने।
साथ जो है ये ग्राउंडेड वाइट पेपर जो है वो ऐड होगी हाफ़ टी स्पून और साथ टर्मरिक पाउडर ऐड होगा क्वार्टर टी स्पून। साथ में कोरिएंडर और जो ग्रीन चिलीज़ हैं उसको छोटा छोटा पीस करके, पीसेस करके चॉप करके वो ऐड करूँगी। ग्रीन चिलीज़ जो हैं वो बहुत अच्छा टेस्ट देती हैं तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब ये सब कुछ हो गया है, इसमें सब कुछ स्पाइसेस डाल दी हैं तो इसको अच्छे तरीके से मैंने मिक्स कर देना है। साथ मुझे मिर्चें ज़रा कम लग रही थी तो मैंने ऑलमोस्ट हाफ़ टी स्पून जो है वो गरम मसाला जो होता है पिसा हुआ वो ऐड किया है। अब सब मटेरियल एक दफ़ा तैयार हो गया है तो मैंने जो है आटे के छोटे छोटे जो पेड़े होते हैं, छोटे बॉल्स होते हैं वो बना लिए हैं। ये इस टाइम पे बड़े लग रहे हैं देखने में, लेकिन ये हैं छोटे छोटे। फिर आपने एक पेड़ा जो है वो गूंद के आपने उसके ऊपर जो है वो मटेरियल जो है आपका आलू का मटेरियल जो बनाया है वो आपने अच्छी तरीके से स्प्रेड करना है। कुछ लोग इस तरह बनाते हैं, दो रोटियों के दरमियान में लगा के बनाते हैं, कुछ लोग डिफरेंट बनाते हैं। मैं इस तरह जो है वो पराठे बनाती हूँ, इस तरह मुझे इजी लगते हैं और बड़े ही अच्छे बनते हैं। अब आपने दूसरा जो है, जो रोटी है दूसरी, उसको आपने उसके ऊपर रख कर अच्छे तरीके से साइडों से प्रेस कर देना है। इससे ये होता है कि वो जुड़ जाता है और जो आप जब ऑयल लगाते हैं पराठे को तो वो टूटता नहीं है। और इसको आपने रोल कर लेना है इतना कि जितना आपको चाहिए अपने पराठे के लिए। अब मेरा पराठा का जो था वो मैंने रोल कर लिया था, मैंने तवे पे डाल दिया है तो मेरा पराठे का जो साइज़ है वो इतना हुआ है। याद रहे कि आप लोगों ने जो टमा वो पेड़े लेने हैं वो छोटे ही लेने हैं। अगर आप नॉर्मल साइज़ के पेड़े लेंगे तो वो रोटी जो है वो बहुत ज़्यादा मोटी और टेस्टी नहीं बनेगी। तो आपने जो पेड़ा है वो छोटा ही लेना है। अब आपने अच्छी तरीके से एक तरफ ऑयल लगा दिया है तो अब आपने दूसरी तरफ ऑयल लगाना है ताकि अच्छे तरीके से जो है इसका ये क्रिस्पी हो जाए। अगर आप पराठे को मीडियम साइज मीडियम आंच में बनाएंगे तो वो बड़ा ही क्रिस्पी और मज़े का बनेगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आप ट्राई करते हैं और आपको अच्छी लगती है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो वक्त पे मिल सके। आप जो है इसको आम दही के साथ या मीठे दही के साथ या चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़े का लगता है।
इंशाल्लाह आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिएगा। आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं। अल्लाह हाफिज़ and thank you so much for watching.